दोस्तों, सोशल मीडिया में ये न्यूज़ कल से वायरल हो रही है और इस पर एक वीडियो मैंने लेट नाइट बनाया था जिसकी रीच बहुत कम लोगों तक थी। तो मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि इसकी रीच थोड़ी सी बढ़ाएं, वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे आप लोग तो इसकी रीच थोड़ी सी बढ़ जाएगी। तो दोस्तों, ये जो प्रारूप नियमावली कल जारी हुई है, उत्तर प्रदेश अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय अध्यापकों की भर्ती और सेवा शर्तें नियमावली 2024, तो ये कल से जो है वायरल हो रहा है और बहुत सारे यूट्यूबर हैं, साथ ही साथ कई सारे ऐसे चैनल जिस पर आप बहुत सारा बहुत ज़्यादा भरोसा भी करते हैं। हमारे चैनल के भी कुछ व्यूअर हैं जिनका ट्रस्ट तथाकथित चैनलों पर बना हुआ है, तो क्योंकि वो न्यूज़ थोड़ा सा पहले आपको डिलीवर कर देते हैं। और न्यूज़ में फ़िलहाल यहाँ पर जो कुछ भी चल रहा है, आपने देखा होगा कि TGT PGT और प्रिंसिपल के लिए ये नियमावली जो है जारी की गई थी और इसमें यह कहा गया था कि TGT PGT में जो एज लिमिट होगी वो निर्धारित की गई है। मतलब यहाँ पर यह कहा गया कि विशेष तौर से ये खंड आप देख सकते हैं एज लिमिट वाला, राष्ट्रीयता के बाद शैक्षिक अर्हता, अधिमानी अर्हता और आयु। इसमें कहा गया था कि उम्र जो होगी वो 21 से 40 साल के बीच में होनी चाहिए और प्रधानाचार्य के लिए जो उम्र सीमा होगी वो 30 से लेकर 40 साल के बीच में होनी चाहिए। और जो कैटेगरीज होंगी, जैसे कि जो रिजर्व कैटेगरी हैं, उनके लिए यहाँ पर कहा गया कि उच्चतर आयु सीमा उतने वर्ष अधिक होगी जितनी भी निर्दिष्ट की जाए, तो रिजर्वेशन की बात की गई थी। और ये भी कहा गया था कि जो परीक्षा होगी, परीक्षा में जीएस भी पूछा जाएगा। फिलहाल फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे और आपको ये बताना चाहेंगे कि ये प्रारूप अस्तित्व में नहीं है, ये पूरी तरह से फेक है और इस पर भरोसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये बिल्कुल गलत है, आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। और ये जो सत्यता है यही है कि इसे कुछ फर्जी क्रिएटर ने क्रिएट कर दिया है और इसे फिर वायरल कर दिया है, क्योंकि सोशल मीडिया तो ऐसी जगह है जहाँ से कोई भी न्यूज़, ख़ासतौर से जो गलत न्यूज़ होती है, वो जल्दी ही वायरल हो जाती है। तो बस इतना ही कहना था, बाकी जब ये सब कुछ फेक ही है तो इसमें कुछ कहने वाली बात ही नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक अच्छी खबर है, पेपर लीक करने वालों के लिए नया कानून जल्द। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि प्रदेश में जो भी पेपर लीक की घटनाएं हुई हैं उसके मद्देनज़र एक ऐसा कानून लाया जाएगा और इस कानून में ऐसे प्रावधान होंगे कि जो नकल माफिया हैं उनकी रीढ़ जो है वो तोड़ी जा सकेगी। साथ ही साथ पूरी जो व्यवस्था है, यानी कि जो भर्ती प्रक्रिया है, उसको पारदर्शी बनाया जाएगा। तो दैनिक जागरण से बातचीत करते हुए योगी आदित्यनाथ ने ये बात कही है और उन्होंने कहा कि यह युवाओं के भविष्य का मामला है, जो युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ करेगा हम उसके साथ भी वैसा ही करेंगे। तो फिल फिलहाल तो दोस्तों मुझे लगता है कि ये बहुत ही अच्छी बात है अगर ऐसा कुछ हो, बस दो चीज़ें हो जाएं कि परीक्षाएं एक सही समय पर हों और लगभग वैकेंसी जो हैं वो हर साल आ जाएं, और एक और भी बात कि जो परीक्षाएं हों पूरी शुचिता के साथ हों, ठीक है, तो ये बहुत ही शानदार बात रहती। तो फ़िलहाल अभी तो यहाँ पर कानून लाने की बात की जा रही है और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि जो शीर्ष प्राथमिकता है वो ये है कि सरकारी नौकरियों में भर्ती की प्रक्रिया में पारदर्शिता जो है वो बनी रहे। तो पारदर्शिता बनाए रखने की बात यहाँ पर की जा रही है और यहाँ पर इसके लिए एक कानून मतलब लाया जाएगा और इस कानून के माध्यम से जो नकल माफिया हैं उन पर एक कड़ी नकेल कसी जा सकेगी। बेसिक शिक्षा निदेशक अवमानना में तलब। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मृतक आश्रित कोटे में नियुक्ति के मामले में आदेश का अनुपालन नहीं होने पर बेसिक शिक्षा निदेशक प्रताप सिंह बघेल को तलब किया है। आदेश न्यायमूर्ति दिनेश कुमार पाठक ने सुभाष चंद्र की अवमानना याचिका और उसके बाद अधिवक्ता कमल कुमार केसरवानी को सुनकर दिया है। यानी कि सुभाष चंद्र वर्ष 2011 में मृतक आश्रित कोटे में सहायक अध्यापक पद पर नियुक्त हुआ था, लेकिन टीईटी प्रमाण पत्र न होने के कारण उसकी नियुक्ति वर्ष 2012 में समाप्त कर दी गई। तो इसी के विरुद्ध एक याचिका थी जिसे एकल पीठ ने खारिज कर दिया, लेकिन यह आदेश दिया कि तृतीय और चतुर्थ श्रेणी के पद पर याची की नियुक्ति के संदर्भ में विचार किया जाएगा। तो बेसिक शिक्षा निदेशक को अवमानना में तलब किया गया है। और जैसा कि कल मैंने आप लोगों को बताया था कि एक हाई कोर्ट का डिसीजन आया है जिसमें यह कहा जा रहा है कि मदरसा शिक्षा अधिनियम असंवैधानिक है। तो इसके बाद जो मदरसा संचालक हैं वो कानूनी राय ले रहे हैं और वो आप, आपको यहाँ पर बताना चाहेंगे कि प्रदेश में जो भी मदरसे चल रहे हैं उसमें जो भी छात्र पढ़ रहे हैं उनको जो सरकारी स्कूल हैं उसमें भर्ती कराने की बात कही गई है और साथ ही साथ ये जो मदरसे चल रहे हैं इनको बंद करने की बात चल रही है। कोर्ट ने अपने फैसले में मदरसा शिक्षा अधिनियम 2004 को संविधान के अनुच्छेद 13 समानता का अधिकार व अनुच्छेद 21 व अनुच्छेद 21 ए शिक्षा के मौलिक अधिकार के खिलाफ माना है। और फिलहाल आगे बढ़ते हैं। तीसरी और छठी कक्षा के लिए Cbse का नया पाठ्यक्रम जारी किया गया है। याद ध्यान दीजिएगा कि तीसरी और छठी के लिए बाकी जो पाठ्यक्रम था वही रहेगा। नए 1 अप्रैल से नया सत्र होगा, ऑनलाइन भेजी जाएंगी सामग्री। और दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर से संबंधित जो बीएड के अभ्यर्थी हैं सेमेस्टर 1 और सेमेस्टर 3 के, फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर के जो अभ्यर्थी हैं उनकी कापियों का मूल्यांकन कार्य पूरा हो चुका है और उनका रिजल्ट जो है वो समय पर उनको डिलीवर हो जाएगा, मतलब समय पर परिणाम जो घोषित कर दिए जाएंगे। और साथ साथ एक न्यूज़ यहाँ पर और भी है कि जो अभ्यर्थी पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर में संचालित जो भी कोर्सेज हैं उसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उसके लिए यहाँ पर आवेदन की जो प्रक्रिया है स्टार्ट हो चुकी है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया जो है ये शुरू हुई है 1 मार्च से और लास्ट डेट जो है वो पंद्रह अप्रैल है। तो अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है, पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम, डिप्लोमा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो admission in BTech B pharma, तो बीटेक में लेना चाहेंगे तो इसके लिए क्या होगा कि जो जेई का एग्ज़ाम होगा, ज्वाइंट एंट्रेंस एग्ज़ाम, उसमें शामिल होना पड़ेगा। पीयू कैट में भी शामिल हो सकते हैं। एमबीए और एमसीए जो है ये सी यू ई टी से होगा और बी फार्मा में भी C U E T U G के अंतर्गत एडमिशन लिया जाएगा। तो ये जानकारी यहाँ पर उपलब्ध करवाई गई है। अधिक जानकारी के लिए आप लोग पूर्वांचल विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। धन्यवाद। Please do like and share.